आज हम जानेंगे कि आखिर हम किस योनि से निकल कर आए हैं। हर जागरूक व्यक्ति के मन में कभी न कभी एक प्रश्न अवश्य ही आता होगा कि आखिर इस जन्म से पहले हम क्या थे, कहाँ थे, कैसे थे, क्या करते थे, कौन थे हमारे माता-पिता, क्या हम मनुष्य ही थे या जानवर के रूप में थे, या फिर नरक से तो नहीं आए या देवगति से आए। प्रश्न कई उठते हैं पर जवाब देने वाला कोई नहीं होता। तो आज हम जैन शास्त्रों के आधार पर जानेंगे कि आखिर हम किस योनि से निकल कर आए हैं, किस योनि से निकल कर आने वालों के कौन-कौन से लक्षण होते हैं और वे लक्षण कौन-कौन से हैं, उन सब के बारे में संक्षिप्त में जानेंगे। तो जैन दर्शन के अनुसार चौरासी लाख जीव योनियाँ चार गतियों में समा जाती है और वे चार गतियाँ हैं नरक, तिर्यंच, मनुष्य और देव। तो सबसे पहले जानते हैं मनुष्य गति में से निकलकर आने वाले और मनुष्य गति में जाने वाले जीवों के लक्षण कैसे होते हैं। तो पहला, वे बहुत ही सौभाग्यशाली होते हैं, मीठी वाणी बोलने वाले होते हैं बिना किसी कपट के, और बहुत दान देते हैं, सीधे सरल और सच्चे होते हैं, चतुर होते हैं पर बेवकूफ़ नहीं होते और सबके साथ स्नेहिल व्यवहार रखने वाले होते हैं। तो जिनमें भी ये गुण दिखते हैं या वे अपने आप में इन गुणों को देखते हैं तो समझ ले वे मनुष्य योनि से आए हैं और मनुष्य योनि में ही जाएंगे। अब जानते हैं नरक गति में से आने और जाने वाले जीवों के लक्षण के बारे में। तो वे बहुत ही दुर्भाग्यशाली होते हैं, कलेशी होते हैं यानी बार-बार कलह करते रहते हैं, रोगी होते हैं जब तक रोग उनको घेरे रहते हैं, अधिक भय वाले होते हैं यानी डरपोक किस्म के होते हैं, अत्यंत आरंभी होते हैं यानी पापकारी धंधा शुरू करने में बहुत ही रुचि रखते हैं, बहुत अधिक क्रोध करते हैं या क्रोधी होते हैं। तो जिनमें भी ये गुण दिखते हैं या वे अपने आप में इन गुणों को देखते हैं तो समझ ले वे नरक योनि से आए हैं या फिर नरक योनि में जाएंगे। अब जानते हैं तिर्यंच गति में से निकलकर आने वाले या जाने वाले जीवों के लक्षण क्या-क्या होते हैं। तो वे बहुत ही लोभी होते हैं या लालची होते हैं, कपटी होते हैं, मूर्ख होते हैं, झूठे होते हैं, मूर्ख की संगत करने वाले होते हैं और अधिक क्षुधा वाले होते हैं।
तो जिनमें भी ये गुण दिखते हैं या वे अपने आप में इन गुणों को देखते हैं तो समझ ले वे तिर्यंच योनि से आए हैं या फिर तिर्यंच योनि में जाएंगे। अब जानते हैं देव गति में से आने या जाने वाले जीवों के लक्षण के बारे में। तो वे सत्यवादी या दृढ़ धर्मी होते हैं, देव गुरु के भक्त होते हैं, धनवान होते हैं, रूपवान होते हैं और पंडित होते हैं। तो जिनमें भी ये गुण दिखते हैं या वे अपने आप में इन गुणों को देखते हैं तो समझ ले कि वे देव योनि से आए हैं या फिर देव योनि जाने वाले हैं। तो ये थी संक्षिप्त जानकारी। कितने लोग अपना पूर्व जन्म जानना चाहते हैं कमेंट में बताएं, या किसी ने अपना पूर्व जन्म देखा है तो भी कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।